It's my life.
तो ये इस ड्रामे की उर्दू हिंदी एक्सप्लेनेशन का पार्ट एट है। तो एट्थ एपिसोड की शुरुआत में स्टोरी को थोड़े टीचर योगी सेंसेई के गिर्द चक्कर वक्त दिए जाते हैं कि योगी को ब्यूटीफुल चीजें ही पसंद आती हैं, ब्यूटी के बारे में ही सभी को पढ़ाता और बताता है और ब्यूटी में ही जीता है। मतलब कि कान को सीधे के बजाय टेढ़ा करके पकड़ें और योगी का नाम बदल कर रखना चाहें तो वो होगा ब्यूटी प्रिंस, क्योंकि वो गर्ल्स से भी ज्यादा अपनी सुंदरता के स्टैंडर्ड्स को लेकर पॉजिटिव रहता है। इधर एक और हेयर ड्रेसर प्रिंस मतलब अपने नाई प्रिंस सागासा की भी थोड़ी स्टोरी बताने वाले हैं, क्योंकि पिछली एपिसोड में हमने देखा कि साइलेंसर का प्लान था कि कुछ और प्रिंसेस को ढूंढ ढांड कर तो इस स्कूल में लाया जाए और इन सब के बीच में से इन सभी का भी बाप आई मीन के प्रिंसों का prince the legendary prince choose किया जाएगा, जिससे आगे की पोजीशन तो इस दुनिया में खत्म हो जाती है। अगर जिसको भी इससे आगे की पोजीशन चाहिए होगी तो फिर इसको भगवान के पास जाना होगा, क्योंकि ये सबसे आला पोजीशन है जो कि सेंट जेम एकेडमी साइबेरियन स्कूल की जानिब से हर जनरेशन में से टॉप का एक प्रिंस कंपटीशन के बाद सिलेक्ट करके इसे ये टाइटल दिया जाता है। और इस बार ये थर्ड जनरेशन लेजेंडरी प्रिंस बनाने का कंपटीशन होने वाला है। इधर योकी सेंसेई अपनी गर्लफ्रेंड स्कूरा के साथ वेडिंग ड्रेस चूज करने जाता है, जिधर इसको खूब मस्के लगाता है। अपने इन्हीं शब्दों के फंदों और अपनी लुक से वो गर्ल्स को अपनी उंगलियों पर खूब नचाना जानता है। सकुरा के इससे पूछने पर कि वो कैसी दिख रही है, बोलता है डार्लिंग फिर मैं क्या कहूँ, इतना ही कहूँगा, तू इस ड्रेस को पहनने के लिए इस दुनिया में नहीं आई है, बल्कि बल्कि ये ड्रेस तेरे को पहनाने के लिए ही बनाया गया है खास तौर पर। और वो सुनकर हैप्पी हो जाती है। इधर इनके पीछे खड़ी गर्ल्स बोलती हैं किसी फेरी टेल के कपल के जैसे दोनों हमारे को तो प्रिंस प्रिंसेस ये जोड़ी लग रहे हो, बहुत ही ज्यादा सुंदर। और इनकी बातें सुनकर तो सामने स्कूरा की तरफ देखकर योकी मन में बोलता है ठीक पहचानी हूँ, वैसे मेरे को हमेशा ब्यूटीफुल लोग और ब्यूटीफुल चीजें ही अच्छी लगती हैं। और स्कूरा के चेंज करने के लिए चले जाने के बाद खुद को मिरर में देखकर बोलता है क्या करूं, आखिर मेरे को मेरे चाइल्डहुड से लेकर अब तक काफी सर पर चढ़ा रखा है लोगों ने। कोई मेरे को बेबी प्रिंस बोलता है तो कोई स्प्रिंटिंग प्रिंस, तो किसी के लिए मैं मिस्टर प्रिंस हूँ। और इसके अलावा भी न जाने कितने प्रिंस के टाइटल मेरे बाय बर्थ सुंदर मुंदर फेस के साथ जोड़े जाते हैं। और फिर इतना गुरूर मेरे को नहीं होगा तो आखिर किसको होगा। स्कूरा को ड्रेस पसंद आ गया था तो इसको बोलती है कि चलो अब ड्रेस तो सिलेक्ट हो गया, जल्दी शादी करने का डिसाइड करते हैं। तो योकी इससे भी आगे के सपने बुन लेता है कि शादी करने के बाद उसके साथ प्रिंस के टाइटल तो रहेंगे या नहीं। और फिर फौरन से अपने मन में बोलता है कि अगर मैं इस ब्यूटीफुल गर्ल से शादी कर लूं तो फिर मेरे प्रिंस वाले टाइटल्स में और कितने टाइटल्स ऐड होते जाएंगे।
जैसे कि इससे शादी करने के बाद सबसे पहले तो मैं मिस्टर परफेक्ट प्रिंस हस्बैंड बन जाऊंगा और फिर अगर एक अदर चुन्नू मुन्नू के पापा जी भी बन गया तो फिर मेरे को सब लोग ऑब्वियसली बुलाएंगे गुड डैडी प्रिंस। और सोचकर ही इसको तो बहुत मजा आ जाता है कि मतलब मेरे साथ लगे प्रिंस के टाइटल्स खत्म नहीं होने वाले हैं। पर, पर ये भी था सिर्फ जागती आंखों का देखा सपना। तो चलो एक टाइटल हम भी लगा देते हैं हमारी explain gang फैमिली की तरफ से मिस्टर योगी के साथ। डे ड्रीमर प्रिंस का अपनी क्लास के साथ खड़े इनको क्लास में ले जाते हुए देख रहा था जागती आंखों से, क्योंकि इसकी स्टूडेंट्स इस पर फिदा जो लग रही थी तो बेचारे का सपना देखना तो बनता है। पर बोलता है कि वैसे तो मेरे पास सभी प्रिंस वाले टाइटल हैं, पर एक की कमी है जिसको मेरे को लेने की बहुत बड़ी इच्छा जागी है मन में। और ये इच्छा जागी जब एक दिन वो किसी लग्जरी कैफे में बैठा था तो इसके कान में वहाँ पर गर्ल्स के इसको छोड़ के किसी और प्रिंस नामी के बारे में बात करते सुनता है। और वो गर्ल्स बोल रही थी क्योंकि वो तो प्रिंसों का भी बाप है, इसके सामने ये छोटे मोटे प्रिंस तो पानी भरते नजर आए। तो योगी को भी क्यूरियोसिटी होती है किसी प्रिंस का भी बाप हो सकता है, मतलब कि इससे भी कोई ऊपर की चीज है। तो इन्हीं गर्ल्स की बातों से लेजेंडरी प्रिंस होने का सुनकर तो फौरन से इंटरनेट पर गूगली घुमाने पर इसको मालूम पड़ता है कि सेंट जेम एकेडमी हर जनरेशन के लिए लेजेंडरी प्रिंस का कंपटीशन करवाती है और इस साल थर्ड जनरेशन का कंपटीशन होने वाला है। और योगी भी फौरन से मन में इस कंपटीशन में कूदने का सोच लेता है, पर फिर इसको याद आता है कि वो तो स्टूडेंट नहीं है और वो काफी परेशान हो जाता है। मगर फिर इसको आइडिया आता है और दोबारा गूगली करने पर इसको पता चलता है कि इस कंपटीशन में पार्टिसिपेट करने के लिए बस आपको किसी भी तरह से साइलेंसर के स्कूल का पास या फिर प्रेजेंट स्टूडेंट या फिर टीचर होना ही काफी है, जिसे देखकर तो वो बहुत ज्यादा हैप्पी हो जाता है, क्योंकि इसकी सबसे बड़ी वजह तो ये थी कि इस टाइटल को जीतने के बाद इसकी पूरी दुनिया में हर तरफ अटेंशन मिलती है और बाकी फैसिलिटीज के साथ साथ वो तमाम लेजेंडरी प्रिंसेस की एक्टिविटीज में हिस्सा ले सकता है सारी लाइफ के लिए। और फिर आखिर इससे ऊपर भी तो कोई नहीं होगा और इसके पास मौजूद सभी प्रिंसेस के टाइटल भी इसी एक टाइटल के अंडर आ जाएंगे। और फिर इस कंपटीशन में पार्टिसिपेट करने की रिक्वायरमेंट्स पढ़कर तो योगी को लगता है बस सभी प्रॉब्लम खत्म, तो चलो फिर मेरे को एंट्री मारने का है। और इसके आसपास बैठे लोगों को तो वो कोई इस वक्त सुंदर मुंदर दिखता पागल खाने से भागा हुआ पागल लग रहा था और इस वक्त लेजेंडरी प्रिंस बनने के नशे में वो भी सबको इग्नोर मार रहा था। और फिर इसी दिन से योगी ने टीचर बनकर साइलेंसर के स्कूल में प्रिंस टीचर बनकर एंट्री मारी और इस कंपटीशन के स्टार्ट होने का वेट करने लगा ताकि इस बहती गंगा के जल में वो भी हाथ धो सके। रोज रोज थोड़ा थोड़ा करके प्रिंस ऑफ लेजेंडरी को मिलने वाली सीट को देखकर तो दिल को तसल्ली देने भी जाता है कि देखना तेरे पर अपनी तशरीफ रखने के लिए मैं ही इस दुनिया में आया हूँ। और इतने सारे इकट्ठे प्रिंसेस को धड़ाधड़ स्कूल में आते देखकर थोड़ा वरीड भी था, पर एक बात बेचारे को अभी तक खटक रही थी कि इस नॉर्मल सी दिखती लड़की में ऐसा खास क्या है जो मेरे को तो नजर नहीं आया पर बाकी सभी को दिखा।
आखिर क्या है ऐसा इसमें। पर फिर खुद को तसल्ली देता है कि वो यहाँ पर लेजेंडरी प्रिंस बनने के लिए थोड़ी ना आए हैं, वो तो सारे के सारे सिर्फ एक लड़की के चक्कर में हैं और औरत के चक्कर में पड़ने वाले मर्द कभी भी लेजेंडरी प्रिंस नहीं बनते। और सोचकर हैप्पी हो जाता है और अपनी थोड़ी सेटिंग वेटिंग मार कर बोलता है चलो मेरे लिए तो अच्छा है, कानों के पीछे पड़े रहेंगे तो मेरे कंपटीशन विन करने के चांसेस बढ़ते जाएंगे। और पिछले दो विनर्स की पोर्ट्रेट को वॉल पर लगा देखकर तो बोलता है कि वेट करो भाई लोग, मैं भी थर्ड जनरेशन का लेजेंडरी प्रिंस बन गए इस दीवार पर तुम लोगों के साथ लटकने वाला हूँ जल्द ही। इधर ग्लासेस प्रिंस स्कूल की ऑफिशियल वेबसाइट पर साइलेंसर की तरफ से लेजेंडरी प्रिंस के लिए शेयर की गई पोस्ट दिखाता है और इसको सारी डिटेल्स भी बताता है कि इस साइलेंसर ने हमें भी खुद से कंपटीशन की कंटेस्टेंट बना दिया है। तो कनादे भी सुनकर बोलता है कि वाह हमारी भी काफी इज्जत है मतलब। पर इनके पूछने पर बोलता है कि मेरे को इस कंपटीशन में पार्टिसिपेट करने का कोई शौक नहीं है, मैं ऐसे कंपटीशन को लाइक नहीं करता हूँ तो हम इसमें हिस्सा नहीं लेंगे। फिर अचानक ग्लासेस प्रिंस कनादे को स्कूल से दोबारा से ट्रांसफर वापस करने को बोलता है तो वो भी हैरान होकर बोलता है कि तुमने ही तो पहले मुझे मशवरा दिया था यहाँ पर ट्रांसफर करवाने के लिए और अब तुम कह रहे हो कि मैं इस ट्रांसफर को कैंसिल करवा दूं। तो जिस पर ग्लासेस प्रिंसेस को बोलता है कि हाँ मैंने एडवाइस दी थी पर तब मेरे को लगा कि काम हो जाएगा, पर अब मेरे को शक हो रहा है तेरी हरकतों को देखकर ये मामला खटाई में पड़ता दिख रहा है मेरे को। और साथ में ग्लासेस प्रिंस को इसकी कानों के साथ लास्ट टाइम की गई बदतमीजी वाली बात याद आने पर वो कनादे को डांट खिलाता है कि अगर तुम इससे ऐसे बात करते रहे ना तो तुम अपनी तकातों के साथ लगाई गई बैट को जीतने के सपने देखना छोड़ दो। तुम इसको छोड़ के बाकी सभी गर्ल्स से इतने नाइस वे में बात करते हो, बट कानो सन को देखकर तुम्हारी किसी एलिमेंट्री स्कूल के बेसब्रे लौंडे वाली फीलिंग्स देखने को मिलती हैं। कहीं से नहीं लगता है कि हाई स्कूल का सेलिब्रिटी प्रिंस बात कर रहा है। पर एज यूजुअल कनादे इसको बोलता है ऐसा नहीं है, ग्लासेस प्रिंस बोलता है बिल्कुल ऐसा ही है। और इन दोनों के हाँ ना वाली गेम में कनादे को रात का खाना इसके डैड और तकातो के साथ खाने का मैसेज सुनने को मिलता है, जिसे सुनकर तो वो काफी सैड हो जाता है कि मेरे स्वर्गीय बाप की वजह से न जाने मुझे क्या क्या करना पड़ेगा अभी। हितोरी साइलेंसर के पास कानो सन की सभी इंफॉर्मेशन इकट्ठी करके रिपोर्ट देने इसके पास जाता है, जिसके लिए योकी इनकी सभी बातें सुन लेता है कि वो दोनों नारोसे कानो को इस कंपटीशन के लिए यूज करने वाले हैं, जिसके लिए योकी की तो नारोसे कानो के बारे में जानने के लिए स्टूडेंट इंफॉर्मेशन रिकॉर्ड रूम की तरफ दौड़े लग जाती हैं कि इनका नारोसे कानो को यूज करने से क्या मतलब है। फिर इसकी इंफॉर्मेशन देखने के बाद इसको पता चलता है कि वो तो बहुत ही ज्यादा Poor Girl है जिसके पास कुछ भी आउटस्टैंडिंग फीचर्स नहीं है। और इसकी सभी इंफॉर्मेशन पढ़कर तो सोचता है फिर क्यों सभी प्रिंसेस इसके पीछे लगे पड़े हैं। और सबसे इम्पोर्टेंट बात के खासकर साइलेंसर कैसे इसको चारे के तौर पर इन सभी प्रिंसेस के सामने डालने वाला है। और फिर बोलता है कि मेरे को इस सब के बारे में जानना पड़ेगा।
और ये सब मुझे तभी पता चलेगा जब मैं उससे बात करूंगा, जिसके लिए वो उसके घर का एड्रेस लेके तो वहाँ पर पहुँच जाता है ताकि इससे आमने सामने बात कर सके। और एज यूजुअली वहाँ पर इसकी मुलाकात पहले कानोसन के पड़ोसी नाई भैया सगासा से हो जाने पर इसको अपने मन में सगासा के प्रिंस होने के सिग्नल मिलते हैं कि मेरे को लगता है इस प्रिंस की ही हमारे स्कूल में कमी रह गई है। और वो सगासा को कहीं पहले से थोड़ा बहुत जानता था तो बोलता है कि मुझे ये कंगला तो बिल्कुल भी नहीं दिख रहा है शक्ल से, तो फिर इस गरीबों वाली जगह पर क्यों रह रहा है आखिर। फिर वो इसके पास जाकर पूछता है कि नारो से कानो रहती है यहाँ पर। फिर इसको अपनी तरफ शक से घूरते देखकर तो वो क्लियर करता है कि मैं इसका टीचर हूँ। तो तब सगासा भी सही ठोक बजाकर तो फुल इज्जत देते हुए इसको बोलता है अब ठीक है, क्योंकि पहले सगासा को लग रहा था कि शायद ये भी इसकी तरह और बाकी सभी प्रिंसेस की तरह कोई और फटीचर कानो के पीछे पड़ने के लिए आया है यहाँ। और फिर एक्साइटेड होकर पूछने पर कि कहीं नारो से कानो को लड़कों ने तंग तो नहीं किया है, तो योकी बोलता है कि नहीं नहीं मैं इससे कुछ और बात करने आया हूँ। पर वो है कहाँ, तो वो इसको बताता है कि वो तो पार्ट टाइम जॉब करने के लिए गई हुई है। और फिर इधर सगासा योकी से पूछ रहा था कि जरा खुफिया खुफिया मेरे को बताना, क्या वो स्कूल में बॉयज में बहुत ही ज्यादा पॉपुलर है। तो योकी सुनकर हैरान होता है और उसके करीब जाकर बोलता है कि क्या बोला तूने, तेरा इस बात से मतलब क्या, मेरे को जरा आसानी से समझ में नहीं आया। तो सगासा बताता है कि बात ऐसी है ना कि मैंने इसको क्लियर कट बता रखा है कि अगर इसको बॉयफ्रेंड बनाना होगा ना तो सबसे पहले इसको मेरे से मिलवाएगी। वैसे काफी क्यूट है, है ना, आप क्या बोलते हो। और योगी जो कि अभी तक इसकी बातें सुनकर इसकी तरफ हैरानगी से देख रहा होता है, तो सगासा आगे से बोलता है कि उसका बड़ा भाई होने के नाते मेरे को इसकी फिक्र लगी रहती है। तो योगी सुनकर दिमाग का घंटा बजाकर बोलता है जहाँ तक मेरे को अच्छे से पता है मेरी ताज़ा ताज़ा रिसर्च के मुताबिक इसका कोई सिबलिंग नहीं है। तो बोलता है कि इसको ऐसे समझना कि मैं इसके बिल्कुल बाजू में रहता हूँ तो इसको अपनी छोटी बहन ही समझता हूँ। अब समझ में आई बात। तो योगी भी बोलता है कि हाँ हाँ अब आई बात बिल्कुल समझ में, बिल्कुल ठीक कह रहे हो। और फिर सगासा इससे विनती करता है कि अगर इसको स्कूल में कोई तंग करे ना तो जो भी कानोसन को तंग करेगा तो मैं इसको छोड़ूंगा नहीं, बस तू मेरे को सिर्फ फौरन से इशारा कर देना, बाकी का सब मैं खुद संभाल लूंगा। और फिर योगी के मन में ये बात आती है कि वैसे ये हाई स्कूल स्टूडेंट तो नहीं है पर कानों से लव जरूर करता है। और फिर सोचने लगता है कि मैं भी तो प्रिंस हूँ आखिर, पर मेरे को कानों के लिए इन बाकी सब की तरह कुछ फील क्यों नहीं होता है। आखिर ऐसा इन सभी प्रिंसेस में क्या है जो मेरे पास एज अ प्रिंस नहीं है। सगासा भी देखकर बोलता है कि ओए होए भाई काफी आगे पहुंचो ये लग रहे हैं मेरे को। और फिर इसके चीखने पर वो होश में वापस आता है। और फिर सगासा के बताने पर कि वो भी सेंट जेम अकेडमी का स्टूडेंट रह चुका है। तो इसकी बात सुनकर योगी के दिमाग की बत्ती जलती बुझती है कि क्यों ना फिर मैं इसको भी औरों की तरह कानोसन के पीछे लगी बाकी लाइन में खड़ा कर दूं। तो इसको छूटते ही बोलता है कि तुम लेजेंडरी प्रिंस बनने के कंपटीशन में पार्टिसिपेट क्यों नहीं करते हो, जिस पर सगासा तो पहले ही लुटा बैठा था इस कंपटीशन के हाथों, तो सुनकर बोलता है कि मेरे पुराने जख्मों पर नमक न छिड़को, मैं तो डसा बैठा हूँ। बेचारा जब सेंट जेम एकेडमी का स्टूडेंट था तो उसने पार्टिसिपेट कर रखा था और हार गया था। योकी भी इसकी कथा सुनकर तो इसको थोड़ा दिलासा विलासा देता है और इसको बोलता है चलो ठीक है, वो तो पास्ट था, भाई तुम दोबारा भी इसमें पार्टिसिपेट कर सकते हो। जिसे सुनकर सगासा को बिलीव नहीं होता कि इसको लगा था सिर्फ एक बार ही पार्टिसिपेट किया जा सकता है। तो योगी बोलता है कि बस आपका किसी भी तरह कभी न कभी सेंट जेम एकेडमी से कोई न कोई रिलेशन होना जरूरी है और तुम तो वैसे भी पास्ट में स्टूडेंट रह चुके हो। तो वो सुनकर हैप्पी हो जाता है कि फिर तो मैं भी जरूर शामिल हूँगा और अपनी फ्रेंड्स के वहाँ आ जाने पर तो वहाँ से चला जाता है और योगी का भी काम बन गया था। रेड प्रिंस टेंडो कुकी रात को छुप छुप कर दूर दूर से कानों को फॉलो कर रहा होता है, जिसे आगे जाकर रायो पकड़ लेता है और इसके पूछने पर बोलता है कि मैं इसका बॉडीगार्ड बनकर इसको प्रोटेक्ट कर रहा हूँ। तो रायो पूछता है कि इसको पता भी है, तो बोलता है कि नहीं। तो रायो सुनकर बोलता है कि फिर बेटा इसको बॉडीगार्ड नहीं बल्कि इसको स्टॉकर कहते हैं। तो कुकी इसको बोलता है कि असल में मैंने ऑनलाइन पढ़ा है कि इस इलाके में गुंडे मवाली चोर चिकार काफी सरगर्म है और रात के समय गर्ल्स का यहाँ से अकेले गुजरना काफी ज्यादा खतरनाक रहता है, तो इसलिए मैं यहाँ पर कानो सन को प्रोटेक्ट करने के लिए आया। और रायो ने भी सेम न्यूज ऑनलाइन पढ़ी थी इस स्ट्रीट में होने वाली क्रिमिनल एक्टिविटीज और गर्ल्स के साथ हुई काफी गलत गलत चीजों के बारे में, तभी वो भी कानो सन के पीछे पीछे आ रहा था, मतलब कि दोनों का सेम पर्पस था। पर कुकी को अपनी तरफ स्टेयरिंग करते देखकर बोलता है कि अबे भाई मेरे को घूरो मत, मैं तेरे को पहले भी बता चुका हूँ कि मैं सिर्फ ये अपने बड़े भाई के लिए कर रहा हूँ, ऐसे मत देखो मेरे को। तो कुकी भी बोलता है कि ठीक है ठीक है मैं समझ गया। इधर मिस्टर डोंग सामा ने दोनों के साथ डिनर इन दोनों के सेंट जेम एकेडमी में ट्रांसफर होने की खुशी में रखा होता है और फिर इनसे कानो सन के साथ इनके ताल्लुकात के बारे में पूछ रहे होते हैं कि सब अच्छे से तो जा रहा है ना, पर वो दोनों इसको लेकर तो लड़ने लगते हैं। एक बोलता है कि देख लेना मैं इसको हासिल करके रहूंगा, तो दूसरा बोलता है कि वो मेरी है, जिसे देखकर बार बार मिस्टर डांग सामा इनके बीच में पड़कर इनको ठंडा कराते हैं कि ठीक है ठीक है, इन सभी बातों पर बाद में लड़ लेना, पर खाने को बर्बाद नहीं करना है। बस तुम दोनों के सेंट जेम एकेडमी जाने से ही मेरे को बाकी सब तो पता चल ही गया है। कानो सन पर स्ट्रीट में से गुजरते हुए किसी चोर उचक्के ने हमला किया था और कुकी और रायो इसकी हेल्प करने वहाँ पर पहुँच गए थे। अभी इसके इनके साथ वापस जाती हुई तो वो काफी कांप रही थी, जिस पर दोनों ही इकट्ठे इसके हाथ पकड़ लेते हैं और इसके छुड़ाने पर कुकी इसको बोलता है कि तुम्हें बचाने का रिवार्ड समझकर हमारे साथ चलो, क्योंकि हम दोनों में से कोई भी तेरा हाथ तो छोड़ने वाला है नहीं।
और फिर वो दोनों छोटी मोटी नोक झोंक करते तो कानोसन को इसके घर तक छोड़ने जाते हैं। और इनके साथ जाते हुए रास्ते पर कानोसन काफी ज्यादा रिलैक्स हो जाती है क्योंकि वो काफी फनी फनी बातें कर रहे होते हैं। और कानोसन के घर के करीब पहुंचने पर तो सगासा पहले से ही वहाँ पर बैठा कानो का वेट कर रहा था और इनके वहाँ पर पहुँचते ही इनके पास जाकर तो फौरन से कानोसन के हाथ इन दोनों से छुड़ा लेता है। जब इसकी इस हरकत पर रायो इससे लड़ने लगता है तो इसको कूल डाउन करके तो सबसे पहले रायो के बालों का स्टाइल खराब होने का इसको बताता है कि मेरे को तेरा ये स्टाइल बिल्कुल अच्छा नहीं लग रहा है और थोड़ा इसके फैशन सेंस पर भी नजर डालता है और फिर इसका हाथ पकड़कर तो बताता है कि तेरे नाखून भी काफी गंदे लग रहे हैं मेरे को, तू तो बहुत ही ज्यादा बैड बॉय है। और फिर कुकी के पास जाकर भी इसको कूल डाउन करते हुए तो उसको भी बताता है कि तेरे बालों का स्टाइल भी स्टाइल मेरे को अच्छा नहीं लग रहा है, ये तेरे पर कुछ खास सूट नहीं कर रहा है। और फिर इसके भी फैशन सेंस पर थोड़ी नजर डालकर बोलता है कि तेरी नेकटाई भी मेरे को अच्छे से सेट हुई नहीं लग रही है। मतलब कि वो बेचारे जो कि इसकी इस हरकत पर जले भुने खड़े थे, इनके फैशन सेंस पर इन बेचारों की बेइज्जती करके तो इनको पूरा ज्ञान ही देने लगता है। और कानोसन को अपने साथ चिमटा कर दूर ले जाते हुए बोलता है मैं इसका बॉयफ्रेंड हूँ, तुम दोनों का बहुत बहुत धन्यवाद इसको सेफली घर छोड़ने आने के लिए। और फिर इनका मजाक उड़ाने लगता है कि तुम दोनों तो फेल हो गए हो, मतलब कि मैं तो ऑलरेडी ही कानो का बॉयफ्रेंड हूँ, तुम दोनों के इसके बॉयफ्रेंड बनने का कोई चांस नहीं है, मैं तो ऑलरेडी ही इसका बॉयफ्रेंड हूँ। अरे कानो इसकी बात सुनकर तो इसको मारते हुए बोलती है कि तुम गलत बोल रहे हो, ऐसा कुछ भी नहीं है। पर वो कानोसन की बात सुने बिना इनको बोलता है कि अगर आइंदा कानोसन का हाथ पकड़ने की कोशिश भी की ना तो मैं अंडे की तरह तुम लोगों का सर कुचल दूंगा, चलो भागो अब घर वापस जाओ। इधर कनादे और तकातो सुजाको मेंशन में बेट लगा रहे थे एक दूसरे से। कनादे बोलता है अगर मैंने इस कंपटीशन में पार्टिसिपेट किया ना तो मैं ही जीतूंगा, देख लेना। और तकातो बोलता है कि जीतूंगा तो सिर्फ और सिर्फ मैं। और फिर इकट्ठे ही एक दूसरे को बोलते हैं कि चलो फिर बाकी सभी लोगों के साथ हम भी इसमें पार्टिसिपेट करते हैं और देखते हैं कि कौन कितने पानी में है। लेजेंडरी प्रिंस बनने के साथ साथ कानों का प्रिंस भी कौन बनेगा। दूसरी तरफ सगासा से अपनी बेइज्जती खाने के बाद रायो और कुकी भी सगासा को कानों के साथ चिमटे देखकर तो जले भुने खड़े थे और सभी के पास एक दूसरे से बदला लेने के लिए सबसे बेस्ट चांस लेजेंडरी प्रिंस बनने के कंपटीशन में हिस्सा लेना था। इधर साइलेंसर भी कानोसन को यूज करने का डिसाइड कर चुका था, तो सभी के सभी प्रिंसेस लेजेंडरी प्रिंस बनने के कंपटीशन में पार्टिसिपेट करने वाले हैं। और फिर यहीं पर एट्थ एपिसोड का एंड हो जाता है। तो बस थोड़ी सी देरी के बाद फिर मिलेंगे एक और नई वीडियो के साथ।